हेलो स्वाथियो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में दोस्तों बात करेंगे डिफेंस सर्विस स्टाफ कोलेज वेलिंग्टन जो कि अपकी तमिल नालू नील ग्रीज की है इसका फोर्म अपलाई वे थे 8 अक्टुबर से 28 अक्टुबर 2022 के अंदर जो कि आपका नोट notification देख सकते हो कि इसके अंदर अलग-अलग प्रकार के trade की वागाएन फिरीं थी दिसमें आपकी LDC की दिघ्राई फिर्म ट्री म्ट सिर्च की तो मृट है तो स्रूरी mts कारवल एड्मिट कारब कि ड्राइबर में आपका 12 पास और हैवी लाइसेस दो साल का एक्स्पिरियंस मांग रखा था और यह आपकी एज लिमिट थी इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ स्लेबस क्या है आपका इसलेबस आपका डिजनिंग होने वाली है मैथ होगा इंगलीस होगी अवेरनेस और ट्रेड़ स्पेस्पिक तो यह मान के सब चक्ति आप डेड़ सो नंबर का आपका एक्जाम होगा जिसके अंदर पचास की आपकी जिक्के एक बार से मैं फिर से लिग देता हूँ पचास की ही आपकी रिजनिंग और 25 का मैत और 25 की इंगलीस यह आपका सलेबस रहेगा ट्रेड़ स्पेसिफिक भी दे रखा है आ भी सकता है नहीं भी आ सकता तो यह से कोई शोर नहीं है कि आपका ड्राइबर समन्द कुशन आएंगे लेकिन यह सलेबस एक्जेक्ट आर्मी का सलेब ड्राइबर का यही रहता है एसी वैंगलोर के अंदर भी यही था सलेबस तो दिन का भी एड्मिट कार्ड नहीं आया है एक दो दिन वेट कर लो आ जाएगा पोस्ट में से बोल दो कि हमारा एड्मिट कार आने वाला है तो प्लीज हमारे गर पे देखे जाए और डिस्क्रि से कोई कहां से जा रहा है तो उनको थोड़ी सी हल्प मिल जाएंगी सब साथ जाएंगी तो और इसके अलावा तो जो भी अगर कोई दिक्कत है कुश्यन है तो जरूर कमेंड करके पूच सकते हो वैलिंग्टन के अंदर ही आपका डिफाइंज सर्विस टाफ कुलीज है यह ड्राइंग टेस्ट कैसे होता है इसकी एक स्पेशल वीडियो मेरे चैनल पर पड़ी हुई है आप वीडियो में सेक्शन में जाके देख सकते हो आर्मी ड्राइंगी टेस्ट के नाम से तो यहीं मैं आपका एड्मिट कार्ड है शीलियन मोटर ड्राइवर ड्ससी यहां पर से लिखा हुए है वैन्यू ओफ रिटेन टेस्ट डी एससी वेलिंग्टन तमिल नाडू दो मार्च दो अजार तेहिस का इनको बुलाया गया है आठ बजकर शुबह आठ बजे और इसके लवा क्या-क्या इंस्ट्रक्शन है वो भी मैं नेक्स्ट पेज दिखा देता हूँ तो यह आप देख सकते हैं जो इंस्ट्रक्शन दियो एक कंडिगेट को रिपोर्ट एड़ इस कोलेज एट लिस्ट टू आवर दो गंटे पहले आपको वहां पर पोचना है जो भी आपको डी एससी वेलिंग्टन बुलाया गया है और क्या के लिखा है अलोंग वीदे पोटो और एक आइडेंटिक आड़ आपके पास होना चाहिए आपको लाव नहीं किया जाएगा अगर आप बताएगा टाइम के अनुसार नहीं पोच्छे इसके अलावा इसके अलावा यू विल भी सब्सक्राइट टेस्ट के लिए अगर आप रिटन में क्वालिफाई हो ठीक है कोई सिखास कोई नहीं है इसके लावा तो कोई आपको काम की चीज नहीं है तो आप यहां पर अपने रिटन एक्जाम देने के लिए पहुँच सकते हैं और ओर डोकमेंट नहीं लेकर जा रहे हैं आपको कोई भी साइथ इसमेरिया से कुछ लिख तो नहीं रखा लेकिन सिर्फ एक फोटो इडेंटी कार्ड और आपका जो एडमिट कार्ड है वो ही आपको ले जा सकते हैं आईडेंटी कार्ड में आप आधार कार्ड ड्राइव सिगा है वो जरूर मेंट करेंगे ग्रूप जोइन कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों